हे फ्रेंस वेलकम बैक टो मैं चैनल फ्रेंस आज हम सीखेंगे बिल्कुल बाजार जैसे ही डिलिशेस रस्मलाई घर में आसानी से कैसे बना सकते हैं बस कुछ सिंपल टिप्स हैं और ट्रिक्स हैं जिसे आपको फॉलो करना है जिसे मैंने इस वीडियो में शेयर किया है तो इस वीडियो को अंतक जरूर देखें और आज की वीडियो भी आपको इजी लगे हेल्फुल लगे तो इस वीडियो को जरूर लाइक करें शेयर करें अपने फ्रेंस और फैमली के साथ तो चले फ्रेंस बनाना शुरू करते हैं इतनी रस्मलाई बनाने के लिए हमें चाहिए एक लीटर काउ मिल्क मैंने पैकेट वाला काउ मिल्क यूज किया है आप चाहें तो फ्रेश काउ मिल्क का भी यूज कर सकते हैं अब हम इस दूल से चेना तैयार करेंगे इसके लिए हम इस दूत को एकवरतन में डालीगे और एक बॉइल आने तक घरम कर लेंगे अब आप देख सकते हैं दूद में एक बॉल आ गया है अब हम इस टोप को बंद कर देंगे और दूद को हम दो से तीन मिनट के लिए साइट पर रखेंगे जब तक दूद थोड़ा ठंडा हो रहा है हम दूद को फारने के लिए एक बॉल में दो बड़ा चमच सिर्का लेंग दूद को एक बार हलका सा चला लेंगे हम इस तरह से और अब हम इसमें सिर्का और पानी का मिक्षर थोड़ा थोड़ा करके डालेंगे सिर्का और पानी का मिक्षर डालने के बाद दूद को हलका हलका चलाएं अब आप देख सकते हैं दूद फटना शुरू हो गया लेकिन अभी ये पूरी तरह से नहीं फटा है हम इसमें थोड़ा सा और सिर्का और पानी का मिक्षर डालेंगे और बिल्कुल हलके हाथों से दूद को इस तरह से चला लेंगे अब आप देख सकते हैं दूद पूरी तरह से फट गया है चेना अलग हो गया है और पानी बिल्कुल अलग हो गया है तो बिल्कुल इसी तरह से आप भी चेना त्यार करें अब हम छेना को छान लेंगे, छाननी के लिए हम इस तरह का एक छन्नी ले लेंगे और एक बड़ा बरतन लेंगे इस तरह का और हम छन्नी के ऊपर एक कपड़ा डाल देंगे, मैं कॉटन का रुमाल यूज कर रही हूँ, आपके पास जो भी अब लेवल है आप वो ले सकते है और अब हम इसमें छेना को छान लेंगे, ये देखिए छेना का पानी पूरी तरह से निकल गया है और इस पानी को आप कुकिंग में यूज कर सकते हैं, अब हम इस छेना को एक दूसरे बरतन पर रख लेंगे, क्योंकि हमें छेना को अभी ठंडे पानी से धोले ना है, अब चेहना को पानि डालकर अच्छे से दूले ताकि चेहना के अंदर से फ्लेवर पूरे तरह से निकल जए छेना को अच्छे ससे दूलेने के बाद अब हम कपड़ेगो चारो तुरब से इस तरह से पकड़ कर पोटली की तरह बना लेंगे और हलके हातों से छेना से एक्स्ट्रा पानी इस तरह से निचोर कर निकाल लेंगे हमें बिल्कुल हलके हातों से इस प्रोसेस को करना है दोस्त तीन वार इस तरह से हम इसे हलके हातों से दबा कर एक्स्ट्रा पानी निकाल लेंगे और अब हम इसे पोटली की तरह इस तरह से बना लेंगे और नल के पास इसे लगबख एक घंटे के लिए टांग कर छोड़ देंगे ताकि इसका एक्स्ट्रा पानी अपने आप बाहर निकल जाए जब तक छेना रेडी होगा हम रस्मलाई के लिए रवडी रेडी कर लेते हैं इसके लिए हम हाफ लीटर दूद लेंगे इतनी रस्मलाई बनाने के लिए हाफ लीटर दूद काफी है और मैंने काव मिल्क यूज किया है आप चाहे तो फुल क्रीम मिल्क का भी यूज कर सकते ह अब हम दूद में रसमलाई का फ्लेबर और कलर लाने के लिए डालेंगे कुछ धागे केसर के आप इसके जगा पर यलो फूट कलर का भी इस्तमाल कर सकते हैं ताकि इसमें हलका सा यलोईश कलर आ जाए और अब हम इस सब को मिलाते रहेंगे ताकि ये जल्दी से बॉयल हो जा कि आपको मीठा पसंद है और अब हम इसमें तीन इलाइची को कूट कर डाल देंगे इसके जगा पर आप इलाइची पॉडर का भी इस्तमाल कर सकते हैं अब इन सब को अच्छे से मिला लें फ्लेम को हम मेडियम रखेंगे अब दूद को हम थोड़ा सा गाड़ा होने तक प भूलती जाए तो इसी तरह से हम इसे लगातार चलाते हुए थोड़ा सा गाड़ा कर लेंगे अब आप देख सकते हैं दूद थोड़ा गाड़ा हो गया और केसर का भी बहुत अच्छा कलर आया है और इसकी कंसिस्टेंसी देखिए यह पॉफेक्ट है हमें इससे जादा इ अब इसे साइट पे रख दें छेना को रेस्ट करते हुए एक घंटा हो गया है इसलिए पहले हम शुगर सिरफ तयार होने के लिए रखेंगे इसके लिए हम एक बड़े पैन में तीन चोथाई कप चीन लेंगे और सेम कप से हम इसमें डालेंगे छे कप पानी फ्रेंड्स रखुला को स्पॉंजी और सॉफ्ट पनाने के लिए उसकी चांशनी का पतला होना बहुत ज़रूरी है तो इस बात का ध्यान रखे कि रखुला की चांशनी है वो बिल्कुल पतली होनी चाहिए अब हम इसे मिला लेंगे और मीडियम टू लो फ्लेम पर पकने देंगे इध चेना का जो टेक्शर है बिल्कुल पॉफेक्ट है बिल्कुल ऐसा ही चेना आप भी तैयार करें अब हम चेना को क्रंबल करते हुए इस तरह से मैश करेंगे और मैश करने के लिए हम हतेली के इस बाले पार्ट से चेना को मैश करेंगे और हम इसे चार से पांच मिनट तक मस मसल लेंगे जब तक कि यह soft dough के form में न आ जाए चेना को मसलते हुए लगबख 4-5 मिनट हो चुके हैं अब आप देख सकते हैं यह dough के form में आ गया है अब हम इसमें डालेंगे एक छोटा चमब सूजी और इन सब को अच्छे से मिलाते हुए 5-6 मिनट के लिए और मसल लेंगे यह चेना को तब तक मसले जब आपको लगे कि चेना से हलका सा घी रिलीज होना शुरू हो गया है तो आप समझ लेना कि चेना अच्छे से मैश हो गया है चेना अच्छे से मैश हो गया है और यह अच्छे से बाइंड भी हो रहा है और इससे हलका सा घी भी रिलीज हो रहा ह अब हम इस छेना से 7 रस्मलाई की टिक्किया बना लेंगे आप चाहें तो ज़्यादा भी बना सकते हैं तो इस तरह से छेना को डिवाइड कर लेने के बाद एक पोर्शन लेंगे और इसे हम इस तरह से हतेली के बीच में रखते हुए बॉल का शेप देंगे पहले बॉल बनाते समय आप देखेंगे इस तरह से हतेली में चिकनाई सी दिख रही है इसका मतलब है छेना अच्छे से मैश हुआ है अब हम इस छेना के बॉल को दबाकर इस तरह से चप्टा कर देंगे तो अब पतला रखना है हमें और इसी तरह से हम बाकी के छेना से भी टिक्कियां बनाकर रेडी कर लेंगे रस्मलाई बनाने के लिए छेना की सारी टिक्कियां अब रेड़ी है तो चलिए हम आगे के प्रोसेस को कर लेते हैं इधर चासनी भी अच्छे से उबल गई है अब हम इसमें एक एक करके छेना की टिक्कियां डाल देंगे अब इसे बिना ढख के, 2-3 मिनट तक हाइव पक्ते हुजआ हई पखने दे पकते हुए तीर मिनट हो गए है अब हम इसे ढख देंगे और ये छोटा सा छोल है इसे हम सिर्वर इसे प्रफाइल से बंद कर देंगे ताकि इसे दस मिनट के लिए हाइ फ्लेम पर पकने देंगे रस्मलाई को पक्तोवे पूरे 10 मिनट हो चुके हैं अब हम इसका धक्कन हटा देंगे यह देखी यह फूल के डबल हो चुके हैं अब हम इन्हें बिल्कुल हलके हाथों से पलट देंगे इन सबको पलट लेने के बाद अब हम इसमें एक कप उबलता हुआ पानी डालेंगे उबलता हुआ पानी हम इसले डाल रहे हैं ताकि चाशनी पतली रहे हैं अगर चाशनी गारी हो जाएगी तो रस्मलाई या रसुल्ला जो भी आप बना रहे हैं वो हाट बनेगा तो इस बा सो फ्रेंट्स अब ये बिल्कुल तयार है अब स्टोप को हम बंद कर देंगे और इसे 15 मिनट के लिए इसी तरह से साइड में रख देंगे रसमलाई के रसगुले अब थोड़े से ठंडे हो चुके हैं अब हम इन रसगुलों का रस निकाल करके रबडी में जो हमने तयार किया था उसमें डालेंगे तो इस तरह से हम इसका रस निकाल लेंगे दबा करके आप देख सकते हैं ये थोड़ी देर में ही काफी रस को सोक कर तो बिल्कुल हल्की हीतों से प्रोसेस च c u को अब էाएमने से काफीड निकल रहा है तो बिल्कुल हलक लुकते हातों से process को करें, सब्सक्राइब रस इनकाल लेने के बाद अब उन्हें 할 सरिन लीशिए में रखएंगे अब हम इनके उपर हलकी सी गरम रबडी डालेंगे ताकि रसकुलों के अंदर ये आसानी से सोक हो सके आप इस टिप्स और ट्रिक्स को जरूर फॉलो करें रबडी को डालने के बाद अब हम इने 3-4 गंटे के लिए इसी तरह से छोड़ देंगे चार गंटे बाद हम इने रफ्रिजरेट करेंगे और फिर ठंडा ठंडा सर्फ करेंगे तो लीजे दूस्तों घर पर बनी ठंडी ठंडी डिलिशेस रसमलाई अब बिल्कुल रेडी है सर्फ करने के लिए तो आप सारे टिप्स और टिक्स को फालो करें और इस रेसीपी को एक पार जरू ट्राइगे आपको बहुत पसंदा आएगे और कामेंंट बॉक्स में भी कामेंट करके जरू बताएगी आपको आज की रेसीपी कैसी लगी रेसिपी एजी लगे हेलफू लगे तो वीडियो को जरूर लाइक करें शेयर करें अपने फ्रेंड्स और फैमली के साथ और ऐसी धेरो मज़िदार रेसिपी इसको देखने के लिए मेरे चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर ले साथ में बेल आइकन का बटन भी जरूर क्लिक करें ताकि आपको मेरे आने वाले हर लिटिस्ट वीडियो की नौटिफिकेशन सबसे पहले मिले तो चले दोस्तों फिर मिलते हैं एक नई और मज़िदार रेसिपी के साथ थैंक्यू सो मच पर वाचिए में बाबाई